हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 11T के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके डबल टैप फीचर्स के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में डबल टैप फीचर्स को यूज़ करेंगे। ओके सो वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। Okay so double tap feature को यूज़ करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे। उसके बाद हम क्लिक करेंगे यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए पहला ऑप्शन मिलता है, सेकंड ऑप्शन मिलता है यहाँ पे राइज टू वेक का। इस पे इसको जैसे आप लोग ऑन करेंगे तो क्या होगा, अगर आप लोग के फ़ोन की स्क्रीन ऑफ है तो आप लोग डबल टैप करेंगे तो फ़ोन की स्क्रीन ऑन हो जाएगी। उसके बाद जो इसके जस्ट नीचे में जो फीचर है डबल टैप टू वेक और टर्न ऑफ स्क्रीन, इसमें क्या होगा कि अगर हमारे फ़ोन की स्क्रीन ऑन है और हम अपने फ़ोन में डबल टैप करते तो हमारे फ़ोन की स्क्रीन ऑफ हो जाएगी। तो ये फीचर कुल मिलाकर के पावर बटन का काम करता है। जैसे हम पावर बटन का यूज़ करते हैं ना फ़ोन को ऑन करने के लिए, फ़ोन को ऑफ करने के लिए, वैसे ही हम अपने फ़ोन में डबल टैप यूज़ कर सकते फ़ोन को ऑन करने के लिए, फ़ोन को ऑफ करने के लिए। I hope आप लोग समझ गए होंगे। एंड uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.